हेलो एवरीवन, आज हम लोग डिस्कस करेंगे history honours के सेमेस्टर फोर के Syllabus को। जैसा कि आप लोग पिछले सेमेस्टर में थर्ड सेम जो था उसमें आप लोगों ने तीन कोर पेपर पढ़ा था और एक एसएससी पेपर पढ़ा था। सेम इस बार भी वही है, तीन कोर पेपर है आप लोगों का। वहाँ पर आप लोग कोर सेवन तक पढ़े थे, जस्ट उसी के आगे कंटिन्यू करेगा core eight, core nine, core ten. तीन कोर है, कोर टेन तक, eight to ten, eight nine ten और एक एसएससी पेपर होगा। तो पहले हम लोग कोर पेपर को डिस्कस कर ले कि कोर पेपर में क्या-क्या पढ़ना है, फिर हम लोग एसएससी पेपर को देखेंगे। तो देखिए कोर एट जो है उसमें आप लोगों को पढ़ना है Renaissance and Reformation in Europe, Renaissance and Reformation in Europe ये पढ़ना है। और एक चीज़ आप लोग इस बार ध्यान रखिए कि आप लोगों के Syllabus का मोस्टली पोर्शन जो है वो यूरोप के हिस्ट्री, वर्ल्ड हिस्ट्री से मिलता जुलता हुआ है। इवन एसएससी पेपर भी जो है उसमें आपको इंडिया के साथ, दूसरे देशों के साथ इंडिया का क्या रिलेशन है वो पढ़ना होगा। तो वहाँ पर भी कहीं ना कहीं विश्व की दूसरे देशों की बातें आ जाती है। तो अगर आप वर्ल्ड हिस्ट्री की कोई एक बुक लेते हैं जिसमें लगभग प्रथम विश्व युद्ध से लेकर उसके बाद की घटनाएँ, इवन उससे भी पहले यूरोप का कुछ इतिहास मिलता है। रिनेसांस एंड रिफॉर्मेशन भी आधुनिक इतिहास, भौगोलिक खोजें, उसके बाद ये सारी चीज़ें आपको अगर मिल जाती है फर्स्ट पोर्शन में तो और ज़्यादा बेटर होगा, एक बुक से काम चल जाएगा। आप किसी भी वर्ल्ड हिस्ट्री की बुक लिख लीजिए, उसके बाद वहाँ से कंटेंट से अपने जो Syllabus में जो टॉपिक्स है उसको मिला लीजिए कि कौन कौन से टॉपिक है जो उस बुक में अवेलेबल है। तो आप लोगों को इस बार पूरा जो है वो वर्ल्ड हिस्ट्री से ही जुड़ी हुई चीज़ें पढ़नी है। इंडियन हिस्ट्री का कोई बहुत बड़ा सेगमेंट यहाँ पर नहीं है, तो थोड़ा सा ये अनफेमिलियर हो जाता है। इसके लिए आप लोग वर्ल्ड हिस्ट्री की बुक को फॉलो करें। देखिए पहला जो टॉपिक है रेनेसा एंड रिफॉर्मेशन का, और ये ध्यान रखिए fifteenth and sixteen century mention किया हुआ है। यूनिट वन पहले आइए, यूनिट वन में हम लोग देखेंगे क्या है यूनिट वन में। यूनिट वन में है political and social background, political system in early modern Europe. Early modern Europe का पॉलिटिकल और सोशल बैकग्राउंड देखना है, किस तरह से राजनीतिक व्यवस्था थी वो देखना है। Collapse of feudalism and the changing economic life in the fifteenth and sixteen century. Feudalism जो था, सामंतवादी व्यवस्था, जो एक मध्यकालीन यूरोप की महत्वपूर्ण विशेषता थी, एक महत्वपूर्ण व्यवस्था थी, उसका अंत कैसे हुआ, कोलैप्स वो कैसे किया वो देखना है।
और इस कोलैप्स से किस तरह से इकोनॉमिक लाइफ में चेंजेस आया फिफ्टींथ एंड सिक्सटीन सेंचुरी में, उसके बारे में पढ़ना है। Commerce and navigation, monarchies and city state. उसके बाद और क्या देखना है, कॉमर्स एंड नेविगेशन, इस समय जो वाणिज्य था और नेविगेशन जो था उसके बारे में देखना है। मोनार्कीज एंड सिटी स्टेट, जो राजतंत्र थे और राष्ट्र राज्य थे उनके बारे में देखना है। Features of the early modern state, the printing revolution, और किस तरह से प्रिंटिंग रेवोल्यूशन का क्या महत्व है।
यूनिट टू में हम लोग Italian city state, the merchants, the church and the social context of the Renaissance. Renaissance का जो सामाजिक परिप्रेक्ष्य आधार था उसके बारे में हमें देखना है। यहाँ पर इटालियन सिटी और मार्चेंट्स के बारे में भी देखना है। ओरिजिन्स ऑफ ह्यूमनिज्म, मानवतावाद का उद्भव कैसे हुआ। रिडिस्कवरी ऑफ द क्लासिक्स, जो भी शास्त्रीय चीज़ें थी उनको फिर से किस तरह से खोजा गया। The impact of humanism on art, जो मानवतावाद था, मानववाद था, उसका art, education and political thought पर क्या प्रभाव पड़ा। Machiavelli and the idea of modern state, Machiavelli ने मॉडर्न स्टेट के बारे में क्या बताया है। Renaissance science and the emergence of secular culture, पुनर्जागरण काल में जो विज्ञान की प्रगति हुई उसके बारे में देखना है। और सेक्युलर कल्चर का किस प्रकार उद्भव हुआ है वो हमें देखना है। सेक्युलर मीन्स एक धर्मनिरपेक्ष संस्कृति का विकास कैसे हुआ। यूनिट थ्री में the background of the formation reformation, reformation की पृष्ठभूमि क्या थी, यानी इसके पीछे क्या क्या कारण थे। Intellectual and popular anti clericalism, बौद्धिक और मुख्यतः एंटी क्लेरियलिज्म के बारे में हमें देखना है। Martin Luther and the Reformation, Martin Luther और रिफॉर्मेशन में क्या योगदान रहा है, यानी जो धर्म सुधार आंदोलन है उससे जुड़ा हुआ चीज़, मार्टिन लूथर का विशेष योगदान है, उसके बारे में आप लोगों को पढ़ना है। Reformation in the national context, राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में रिफॉर्मेशन के बारे में पढ़ना है। किस किस राज्य या राष्ट्र में हुआ ये, फ्रांस से लिंक करके स्विट्जरलैंड एंड इंग्लैंड, इन तीनों स्टेट के बारे में देखना है। The distinctiveness of the English Reformation, और जो आंग्ल रिफॉर्मेशन हुआ था उसमें क्या अंतर था। रेडिकल रिफॉर्मेशन, रेडिकल रिफॉर्मेशन के बारे में भी देखना है। The Anabaptist Catholic counter reformation, Anabaptist के बारे में हमें पढ़ना है और कैथोलिक रिफॉर्मेशन के बारे में पढ़ना है, यानी रेनेसांस एंड रिफॉर्मेशन को डिटेल में हम लोगों को यहाँ पर देखना है यूनिट वन टू थ्री तीनों में। अब हम लोग आ जाते हैं कोर <clears throat> नेक्स्ट कोर पेपर में कोर नाइन, इसमें हम लोगों को पढ़ना है फ्रांस की क्रांति, फ्रांस के बारे में पढ़ना, the French Revolution and Napoleon Bonaparte. ये आप लोगों का कोर नाइन है और इसमें देखिए यूनिट्स किस प्रकार दिए हुए हैं। पहला जो यूनिट है historiography of the French Revolution, जो फ्रांस की क्रांति हुई थी उसके बारे में हमें कैसे जानकारी मिलती है, इतिहास लेखन के बारे में हमें देखना है, उसकी हिस्टोरियोग्राफी के ऊपर स्टडी करना है। यूनिट टू जो है क्राइसिस ऑफ the Asia रज़म, जो एशिया रज़म था या आशिया रज़म जो था प्राचीन फ्रांस से लिंक किया गया है, वो किस तरह से आ, वो क्राइसिस में पड़ा। नेक्स्ट है यूनिट थ्री में intellectual impetus socio economic background, intellectual impetus के बारे में पढ़ना है और इसका सामाजिक आर्थिक बैकग्राउंड देखना है। फ्रेंच रिवोल्यूशन के कुछ फेजेस थे, उसमें जो 1788 से 99 का फेज है वो यूनिट फोर में हम लोगों को पढ़ना है। यूनिट फाइव जो है rise of Napoleon <clears throat> empire building and consolidation, Napoleon का उद्भव कैसे हुआ, नेपोलियन बोनापार्ट का, उसने किस तरह से एम्पायर को बिल्ड किया और उसको कंसोलिडेट किया। Impact of the French Revolution and Napoleon Bonaparte outside France, French Revolution और नेपोलियन बोनापार्ट का पूरे यूरोप पर क्या प्रभाव पड़ा। Fall of Napoleon and restoration of old order, the Vienna Congress and Metternich, किस तरह से फिर नेपोलियन का पतन हो गया और जो पुरानी व्यवस्था थी, पुराना जो क्रम था, उसे फिर से किस तरह से स्थापित किया गया और वियना कांग्रेस में क्या-क्या चीज़ें हुई, मेटरनिक का क्या-क्या योगदान रहा, वो सारी चीज़ें हमें देखनी है। यानी ओवरऑल फ्रांस की क्रांति और नेपोलियन बोनापार्ट के विषय में हमें इस पेपर में देखना है। सेमेस्टर फोर का जो कोर टेन है, नेक्स्ट कोर पेपर है, वो है nineteen century revolution in Europe. देखिए यहाँ पेपर का नाम है nineteen century revolution in Europe, यानी यहाँ पर भी आप लोगों को मॉडर्न यूरोप के बारे में पढ़ना है। यूनिट देख लीजिए क्या क्या है। पहला जो यूनिट है the Greek war of independence, यूनानियों का जो वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हुआ उसके बारे में। The revolution of 1830 in France, France में 1830 की जो क्रांति हुई, विद्रोह हुआ, उसके बारे में पढ़ना है। The revolution of 1848 was it possible turning point, 1848 में जो क्रांति हुई उसके बारे में और क्या ये एक टर्निंग पॉइंट था, इसके ऊपर हमें विश्लेषण करना है। Unit two the second empire in France and Louis Napoleon, France में जो द्वितीय साम्राज्य की स्थापना हुई वो और लुइस नेपोलियन के बारे में पढ़ना है। Unification movement of Italy and Germany, Italy और जर्मनी का जो एकीकरण हुआ है वो हमें देखना है। The third republic in France and the Paris commune, तीसरे रिपब्लिक की जो स्थापना हुई थी फ्रांस में और पेरिस कम्यून के बारे में हमें देखना है। देखिए पेपर फ्रांस वाला जो है, पिछला पेपर जो था कोर नाइन आप लोगों का और कोर टेन का, कुछ कुछ चीज़ें हैं जो मिलेगी और पृष्ठभूमि में कुछ चीज़ें हैं वो भी सिमिलर है।
यूनिट थ्री में है Russia Tsarist autocracy and reform. वहाँ पे जो शासन करता थे, शासक जो थे, जार कहा जाता था, उनकी ऑटोक्रेसी के बारे में पढ़ना है कि किस प्रकार उन्होंने अपने हिसाब से शासन किया और क्या क्या रिफॉर्म किया, उनका जो निरंकुश तंत्र था या उनकी अपनी मनमानी का जो शासन था और उसके बारे में लिखना है, ऑटोक्रेसी के बारे में अब लिखना है। Russia emergence of the revolutionary movement, उसमें किस प्रकार रेवोल्यूशनरी मूवमेंट का उदय हुआ, उसकी पृष्ठभूमि क्या थी, वो देखना है। नेक्स्ट जो पॉइंट है the eastern question, the Crimean war, the treaty of Paris, Balkan nationalism. Crimea war जो हुआ है, ठीक है, क्रीमियन वॉर, उसके बारे में देखना है, ट्रीटी ऑफ पेरिस और बाल्कन राष्ट्रवाद के बारे में पढ़ना है कि बाल्कन राज्यों में किस तरह से नेशनलिज्म का कंसेप्ट आया। यूनिट फोर है society and economy in nineteen century Europe. Europe की उन्नीसवीं शताब्दी में वहाँ की सामाजिक व्यवस्था और आर्थिक व्यवस्था के बारे में। इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन इन ब्रिटेन, किस प्रकार ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति हुई, उसकी पृष्ठभूमि में क्या-क्या चीज़ें थी। नेक्स्ट पॉइंट है difference in the industrialisation process between England and the continental powers. Industrialisation के प्रोसेस में किस प्रकार डिफरेंस आया है इंग्लैंड और उसके कॉन्टिनेंटल पावर्स में, फ्रांस हो गया, जर्मनी हो गया और रशिया। नेक्स्ट पॉइंट है emergence for the emergence of the working class and its movements. Industrial revolution के बाद एक वर्किंग क्लास का उदय हुआ है और उनके द्वारा जो आंदोलन किए गए हैं उसके बारे में हमें देखना है। The impact of ideology Louis Blanc, यहाँ पर हम लोगों को आइडियोलॉजी के बारे में पढ़ना है लुइस ब्लैंक के। Unit five nationalism in eastern and southern east Europe. Southern east और ईस्टर्न यूरोप में किस प्रकार राष्ट्रवाद की भावना फैली, उसमें स्पेशली कुछ पर्टिकुलर रीजन के नाम दे दिए गए हैं, जैसे चेज है, हंगरी हो गया, साइबेरिया हो गया, वहाँ पर नेशनलिज्म का उद्भव हमें देखना है।
नेक्स्ट जो पेपर है वो एसएससी पेपर है। एसएससी पेपर आप लोगों का the Indian the making of Indian foreign policy है 1947 से 1998 के बीच में इंडिया की फॉरेन पॉलिसी कैसी रही है, क्या-क्या कदम उठाए गए हैं, कौन-कौन सी नीतियाँ अपनाई गई है, वो हमें देखना है। देखिए यहाँ पर यूनिट है, unit one historical factors in India's foreign policy priorities pan Asianism. India की जो फॉरेन पॉलिसी में किस चीज़ को प्राथमिकता दिया गया है, उसका हिस्टोरिकल फैक्टर क्या है, हिस्टोरिकल कारण क्या है और पैन एशियनिज्म का कंसेप्ट हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट है the state India and the third world, non alignment regional cooperation. किस तरह से जो थर्ड वर्ल्ड है, तीसरी दुनिया, जब विश्व
कोल्ड वॉर के समय जब दो ध्रुवों में बढ़ गया था, उस समय थर्ड वर्ल्ड का एक कंसेप्ट आया है। थर्ड वर्ल्ड में जो डेवलपिंग कंट्री है, उसका और इंडियन स्टेट इंडिया के बीच का रिलेशन हमें देखना है। नॉन अलाइनमेंट जो गुट निरपेक्षता हुई थी, गुट निरपेक्ष आंदोलन हुआ था, उसके बारे में हमें पढ़ना है। क्षेत्रीय कॉपरेशन जो है, रीजनल कॉपरेशन कैसे किया गया, इसमें कौन कौन से कदम उठाए गए रीजनल कॉपरेशन के कारण रीजन, रीजनल कॉपरेशन के लिए कुछ संगठनों का गठन हुआ, उसके बारे में भी हम लोगों को पढ़ना है। नेक्स्ट है unit three, India and South Asia relationship with neighbours. India और साउथ एशिया के बीच का रिलेशन हमें देखना है और साथ में जो नेबर्स हैं उनके भी रिलेशन, उनके साथ किस तरह का रिलेशन है वो हमें देखना है। India at the India and the great powers, India का ग्रेट पावर्स जो विश्व के जाने माने जो शक्तिशाली देश हैं उनके साथ किस तरह का संबंध है, उसमें हम लोग सबसे पहले यूनाइटेड स्टेट के साथ संबंध देखेंगे, फिर सोवियत यूनियन, सोवियत संघ के साथ किस तरह का संबंध है और चीन के साथ। नेक्स्ट आ जाता है unit five, India and globalisation. India और भूमंडलीकरण या वैश्वीकरण जिसे हम कहते हैं, उसके बारे में हमें देखना है कि वैश्वीकरण से इंडिया पर क्या प्रभाव पड़ा है। Next economic diplomacy, the Look East policy and the European Union. Economic diplomacy देखना है हमें इस पोर्शन में, और ईस्ट पॉलिसी जो है वो और यूरोपियन यूनियन को भी हमें यहाँ पर पढ़ना है। लास्ट वाला जो यूनिट है वो न्यूक्लियर पॉलिसी के बारे में पढ़ना है, इंडिया का जो न्यूक्लियर पॉलिसी है उसके बारे में। तो ओवरऑल आप लोगों का तीन कोर पेपर हो गया और एक एसईसी पेपर, ये आप लोगों के Syllabus में इंक्लूड है। और पूरा ही आप लोगों को इस बार मॉडर्न यूरोप या मॉडर्न वर्ल्ड से रिलेटेड कोई भी एक बुक फॉलो करना है। और एसईसी पेपर के लिए जिसमें इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ना है, देखिए वहाँ पर कुछ बुक्स यहाँ पर दिए गए हैं, ये फाइव नंबर तक, इसमें से अगर आप चाहें तो कोई एक बुक को ले सकते हैं, ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो।